तो यूपी में बुल्डोजर का ताबर दोड एक्शन चल रहा है तो दूसरी तरफ सत्ता रूढ़ पार्टी के एक विधायकी एक्शन लेने वाले अधिकारियों को धमकाती नजर आई अपने समर्थक के मकान पर बुल्डोजर चल जाने के बाद भलिया के बांस दिही की विधायर केतिकी सिंग इतनी आग बबूला हुई कि तहसीलदार को ही पटकार लगा दे एक्शन में बुल्डोजर मैडम विधायक हुई फायर आप ये बताईए कि घर गिरा देते तभी तब तो फिर उच रही नहीं तब तो मैं खुदी आग लगा देती पुड़े पे बुल्डोजर का पीला पंजा केतिकी को क्यों खटका तम तमाया हुआ चेहरा जुबान से निकलते शूल सरीखे शब ये पलिया के बांस्ती से भाजपा विधायक केत की सिंग है जिन्होंने समर्थकों के साथ मिलकर तहसीन दार की ही क्लास लगा दी इसकी वज़े कुछ और नहीं बलके वही बुल्डोजर है जो धुआधार तरीके से बड़ी बड़ी इमार्तों को जमिन दोज करता जा रहा है लेकिन यहां अवैद कब्जा हटाने के लिए पहुँचे अधिकारी को MLA साहिबा ने फटकार लगा दी दरसल तहसीलदार ने कोट के आदेश पर ही एक घर के हिस्से को बुल्डोजर से गिरा दिया इसकी जानकारी जब विधायक जी को हुई तो वो अपने कारेकरताओं के साथ मौके पर पहुँच गई और फिर शुरू करती अपमान की पार्ट शाला दो मिनट के इस वीडियो में क्लाइमेक्स तब आता है जब तहसीलदार ने ये कहने की जुर्वत कर दी के घर गिरा ही कहां है विधायक के ऐसे तेवर देख कर उनके समर्थक भी आपेसे बाहर हो गए और भाशाई मर्यादा पर ही बुल्डोजर चलाती है जाहिर बुल्डोजर के इस घमासान को अखिलेश ने हाथों हाथ लिया और ट्वीट के जर्ये हमला बोला उन्होंने लिखा विकासकारियों के नाम पर जिस बेहिसाब दर पर सत्ता से जोड़े लोगों को करोरों का मुआवजा दिया जा रहा है वही दर आम आदमी को भी दी जाए और उनको भी जिनके जायज निर्मान पर केवल बिद्वेश वश बुल्डोजर चलाया गया है भाजपाईयों को लाभ पहुचाने में मुआवजा भ्रष्टा चार का नया तरीका बन गया है हालांके बुल्डोजर पर बढ़ता बवाल दे केटकी सिंग ने एबीपी गंगा पर सफाई भी दी कि बिना किसी नोटिस के वहां पर कुछ अधिकारी पहुच गए बुल्डोजर लेकर और उसके घर को बुल्डोजर चला दिया उसके घर के उपर जिसमें कुछ उसका हिसा तूट गया और हमारे मुख्यमंत्वी योगी आदित्यनात जी का साफ यह कहना है कि कि किसी भी गर गरीब के घर पर या उसके किसी रोजी रोटी पर आप बुल्डोजर नहीं चला सकते हैं जब तक आपके पास कोई उचित कारण ना हो उचित कारण भी हो तो भी आप गरीब के घर पर बुल्डोजर नहीं चला सकते बस यहीं मामदा सफाई अपनी जगे है लेकिन चुबने वाली बात तो ये है कि जिस तरह कमान से निकला थी वापस नहीं आता वैसे ही मुह से निकली बात भी वापस नहीं आ सकती और बुल्डोजर के बवाल में विधायक जी का अंदाजे बया किसी से छिपा नहीं एबीपी गंगा के लिए ब्यूरो रिपोर हाला कि केटकी सिंग की गिंती बलिया में तेज दरार बहला भारते जनिता पार्टी की नेता के तौर पर होती है और बुल्डोजर जिस तरह से उनके समर्थ के घर पर चला उस पर उन्होंने जो तरक दिया वो तरक भी उन्होंने अपने लिहास सही साबित किया लेकिन हमारा सवाल सिर्फ इतना सा था कि जिस तरह से एक सरकारी अधिकारी किसके साथ वो पेश आई वो बात चुपने वाली